दोस्तों आपके अपने चैनल एग्जाम टाइम्स में आपसे का स्वागत है। दोस्तों रेलवे की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर आई है। दोस्तों यहाँ पर rrb ntpc का जो यहाँ पर प्रोटेस्ट चल रहा है रिजल्ट को लेकर, सीबीटी का सीबीटी वन का रिजल्ट आया है, उसके रिगार्डिंग जो सिलेक्शन किया गया है, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो लिया गया है वो प्रोसेस पर rrb ntpc के स्टूडेंट का जो प्रोटेस्ट चला उस पर यहाँ पर clarification आ गया है rrb ntpc की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पीआईबी का ये प्रेस रिलीज है, यहाँ पर आपका 18 जनवरी 2022 यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बोला गया है some candidate have raised concern over the process of shortlisting of candidate for the second stage of the ongoing recruitment examination under RRB centralised employ notice. आपका ये एक स्लैश दो हज़ार उन्नीस का जो एडवर्टाइजमेंट था rrb ntpc का, वो technical popular category graduate and under graduate level का था। इसमें आपका result for of which were announce on चौदह एक दो हज़ार बाईस को रिलीज किया गया था। इसके रिगार्डिंग आपका जो भी स्टूडेंट का कंसर्न था उनके रिगार्डिंग यहाँ पर clarification आया है। तो यहाँ पर आपको पॉइंट वाइज यहाँ पर बोला गया है, चलिए देखते हैं। यहाँ पर बोला गया है पहला कंसर्न आपका जो स्टूडेंट का है वो candidate have expressed concern on level wise and post wise result declare करने के लिए यहाँ पर स्टूडेंट की तरफ से बोला गया है। तो इसके clarification में यहाँ पर रेलवे की तरफ से क्या बोला गया है आरआरबी की तरफ से, तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर clarification में बोला गया है कि the procedure of short listing of candidate for the second stage computer based test CBT had already have been elaborate under para thirteen. यहाँ यहाँ पर इसका हवाला दिया गया है, जो एडवर्टाइजमेंट आया था तो उसका हवाला दिया गया है कि वहाँ पर आपको थर्टीन में बता दिया गया है। क्या बोला गया है, तो of the original notification that is यहाँ पर से आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर एक दो हज़ार उन्नीस पब्लिश्ड ऑन अट्ठाईस दो दो हज़ार उन्नीस को पब्लिश किया गया था। इन दिस एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन, इस एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में आपको बताया गया था थर्टीन कैटेगरीज वेयर एडवर्टाइज। यहाँ पर तेरह कैटेगरीज में आपका जो पोस्ट निकला हुआ था where which were open to graduate and six of these under graduate, यानी कि जो भी तेरह था उसमें ग्रेजुएट के लिए निकला था और जिसमें सिक्स जो पोस्ट था वो आपका अंडर ग्रेजुएट के लिए यहाँ पर निकाला गया था। This thirteen categories were segregate into five group, इसको फाइव ग्रुप में यहाँ पर डिवाइड किया गया था जो कि based on seven C P C P S के लेवल रहना था और इसमें जो लेवल था वो टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यानी कि उसमें आपको पोस्ट वाइज देखने के लिए मिल जाएगा total.
And the stage wise procedure of requirement for each category has already been indicated clearly in para thirteen point six. तो यहाँ पर आपको, आपको नोटिफिकेशन का ही यहाँ पर हवाला दे रहा है, हम उसको भी देखेंगे, आपको आगे बत-, देखते हैं। तो ऑफ the ये जो एडवर्टाइजमेंट है, every candidate was free to option for all of any of this thirteen category subject to condition of eligibility. और यहाँ पे बोला गया the result is strictly as per provision laid down in notification, यानी कि आपको ये फर्स्ट का जो कंसर्न है स्टूडेंट का उसके रिगार्डिंग आपको हवाला दिया गया है थर्टीन पैराग्राफ नोटिफिकेशन का और थर्टीन पॉइंट सिक्स है कि उसी के अकॉर्डिंग आपका जो भी ये रिजल्ट जारी किया गया है उसके अकॉर्डिंग ही जारी किया गया है। यहाँ पर अब हम सेकेंड कंसर्न देख लेते हैं स्टूडेंट का क्या बोला गया है कि concern have been expressed
that the railway board had in the exam notification mention that CBT stage 1 will be qualifying exam and candidate 20 times the vacancy will be shortlisted for CBT 2। तो यहाँ पर आपको बोल ये कंसर्न था स्टूडेंट का कि यहाँ पर 20 टाइम्स स्टूडेंट को लेना था स्टेज 1 में। इसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पर बताया गया है कि वाइल जो आया है रिप्लाई उसमें देखिए while the first stage CBT was a common examination for all candidate, यानी कि जो यहाँ पर बुलाया गया है कि जो सीबीटी 1 का जो एग्जाम लिया है वो, वो ऑल स्टूडेंट के लिए कॉमन एग्जाम हुआ है। और पारा 13.2 में आपको बोला गया of the notification clearly state that in the second stage CBT there would be separate examination for each of group level 2, 3, 4, 5 and 6 with differing graded differing graded level of difficulty. यानी कि यहाँ पर आपको बोला गया है कि जो स्टेज 1 का जो एग्जाम हुआ है सीबीटी वो सभी के लिए कॉमन हुआ है और अकॉर्डिंग टू पारा 13.2 के अकॉर्डिंग जो आप लेवल 2 का जो स्टेज 2 का एग्जाम होगा वो आपका लेवल वाइज 2, 3, 4, 5, 6 का जो होगा वो डिफरेंट डिफरेंट डिफिकल्टी लेवल के साथ आपका एग्जाम लिया जाएगा सेपरेट रूप से। और यहाँ पे accordingly all post falling within the same level shall have a common second stage CBT. There if a candidate is eligible and had opted for more than one level, अगर कोई कैंडिडेट सीबीटी वो सीबीटी 2 में अगर एक से अधिक में अगर क्वालिफाई कर जाते हैं पर तो एज पर वन लेवल पर as per educational qualification he she will have appear in the corresponding second stage CBT for each level as in given 13.6 since the standard and difficulty level for each group of post will be different of graduate under graduate level. तो यहाँ पे आपको बोल दिया है कि अगर स्टूडेंट एक से अधिक पोस्ट के लिए सीबीटी 1 में क्वालिफाई करते हैं तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट लेवल के लिए आपको डिफरेंट एग्जाम देना होगा, जो कि स्टूडेंट के लिए भी ये डिफिकल्ट है कि अगर मानिए कि कोई स्टूडेंट 5 पोस्ट के लिए सिलेक्टेड होते हैं तो उनको 5 बार एग्जाम देना होगा, कोई 3 बार होते हैं तो उनको देना होगा। तो वो आगे देखते हैं। ये थर्ड में आपको बोला गया short listing should be done for 7 lakh candidate not 7 lakh roll number. ये तो यहाँ पर स्टूडेंट की तरफ से बोला गया है कि जो शॉर्ट लिस्टिंग किया जाना चाहिए था वो 7 लाख कैंडिडेट को करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर 7 लाख रोल नंबर किया गया है। तो इसके रिगार्डिंग जो रिप्लाई आया है वो है आपका where was it mention that 7 lakh distinct candidate. यहाँ पर बोला गया है कि distinct candidate will be get short listed for second stage CBT. Since second stage consists of CBT of 5 different level and a candidate can be shortlisted for more than one level as per eligibility. Merit and option, the list of 7 lakh roll number will have some name appearing in more than one list. तो यहाँ पर आपको बोल दिया गया कि ये 7 लाख डिस्टिंक्ट कैंडिडेट को ये शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। और आगे यहाँ पे बोला गया है कि सेकंड स्टेज में चूँकि लेवल वाइज आपको यहाँ पर पोस्ट दिया गया है, तो उसके अनुसार एक से अधिक में स्टूडेंट का नाम अकॉर्डिंग टू मेरिट लिस्ट यहाँ पर आ गया है, तो उसको लेवल टू के अनुसार यहाँ पर फिर उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम देना होगा, इसी के बारे में यहाँ पर बोला गया है। यहाँ पर जो चौथा कंसर्न स्टूडेंट का है वो RRB have short listed candidate only four to five times notified vacancy. यहाँ पर स्टूडेंट का बोलना है कि आरआरबी का जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जो निकला है पैनल, उसमें सिर्फ फोर टू फाइव टाइम्स ही नोटिफिकेशन का निकला हुआ है, स्टूडेंट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है। तो इसके रिगार्डिंग जो यहाँ पर रिप्लाई आया है वो बोला गया है कि the short listing has been done level and post wise at the rate of twenty times notified vacancy as elaborated in para thirteen. यानी कि पारा थर्टीन का बोला जा रहा है the list contain about seven lakh roll number which is twenty times notified vacancy of about thirty five thousand. यानी कि आपको अकॉर्डिंग टू यहाँ पर बोला जा रहा है कि एडवर्टाइजमेंट पारा थर्टीन के अकॉर्डिंग जो है वो ट्वेंटी टाइम्स ही लिया गया है, ऐसा आरआरबी का बोलना है। वो आपका लेवल और पोस्ट वाइज यहाँ पर बोला जा रहा है। यहाँ पर पांचवा जो आपका स्टूडेंट का कंसर्न है वो ten candidate use fight for ten post. यहाँ पर आरआरबी का रिप्लाई है finally about thirty five thousand distinct candidate will be selected and one candidate will be appointed against only one post depending upon merit and preference, hence no post will remain. यहाँ पर आरआरबी का बोलना है कि जो पैंतीस हज़ार पोस्ट है वो सारे पोस्ट को फिल किया जाएगा, जो कैंडिडेट एक से अधिक में होते हैं सिर्फ उनको एक ही पोस्ट दिया जाएगा। तो ऐसा इस आरआरबी का बोलना है। और उसमें आपको स्टूडेंट को प्रेफरेंस दिया जाएगा कि अपने मेरिट और प्रेफरेंस का आधार पर उनमें से सिर्फ एक ही पोस्ट को चूज करना होगा। आरआरबी ने बोला है कि कोई भी सीट वैकेंसी नहीं रहेगा, सभी को फिल किया जाएगा। यहाँ पर छठा कंसर्न स्टूडेंट का है कि some candidate have been declared qualified for more than one level. तो इसके रिगार्डिंग क्या बोला गया है, तो यहाँ पर since each level will have second stage CBT with graded difficulty. यहाँ पर बोला गया है कि जो सेकंड स्टेज का सीबीटी होगा वो जो लेवल है उसके डिफरेंट डिफिकल्टी के साथ आपको कंडक्ट किया जाएगा। या हर एक लेवल का अलग अलग सेट किया जाएगा क्वेश्चन हर अपने लेवल के अनुसार। एक candidate who has been short listed for higher level post candidate be debarred from appearing in CBT of lower level if the candidate is otherwise coming in merit. तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि जो भी कैंडिडेट हायर लेवल में सेलेक्ट कर लेते हो जाते हैं उनके मेरिट के अनुसार अगर आ जाते हैं हायर लेवल में तो उनको हायर लेवल चूज़ करना होगा। यहाँ पर आपको लोअर लेवल का नहीं दिया जाएगा, भले वो मेरिट में क्यों नहीं होंगे उसके बाद भी। तो यहाँ पर आपको बोल दिया गया कि आपको एक ही में जाना है, जो हायर लेवल रहेगा मेरिट के अनुसार उसमें आपको चूज करना पड़ेगा। यहाँ पर सेवन कंसर्न आपका स्टूडेंट का है कि cut off are very high, इतना ज़्यादा कट ऑफ क्यों चला गया है इतना है। तो इसके रिगार्डिंग बोला गया है कि the cut off have been prepare on the basis of normalised marks that are normally higher than raw marks. यहाँ पर जो नॉर्मलाइज्ड किया गया है वो हायर है रो मार्क्स का। Also cut off depending upon the number of vacancy notified over the level and post. Since about दस हज़ार पाँच सौ vacancy have been notified for ten plus two candidate across twenty one R R B, यानी कि दस हज़ार पाँच सौ जो वैकेंसी था वो इंटरमीडिएट वालों के लिए था अगेंस्ट अबाउट पैंतीस हज़ार वैकेंसीज में से, और जो रिमेनिंग रह गया था वो graduate candidate are eligible. Cut off for ten plus two have been higher than graduate candidate based on normalised score. तो यहाँ पर किया गया है उसके अनुसार यहाँ पर बताया गया है कि इस कारण से बढ़ गया है।
लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट का कंसर्न ये भी है कि किसी का एक ही शिफ्ट का स्टूडेंट का एक ही लेवल का अगर एग्जाम दिए हैं तो किसी का नॉर्मलाइजेशन ज़्यादा है, किसी का कम है, तो वो यहाँ पर स्टूडेंट का इसमें डाउट था, तो उसको भी क्लैरिफाई कर दिया जाए तो वो भी अच्छा होगा। यहाँ पर एट पॉइंट यहाँ पर स्टूडेंट का है कि graduate candidate are getting undue benefit of becoming eligible for both graduate and 10 plus 2 level post. Had there been different notification of graduate and 10 plus 2 level post as used be done earlier, then they would have succeed in two different exam. यानी कि स्टूडेंट का बोलना, यहाँ पर कैंडिडेट लोग का बोलना था कि जो टेन प्लस टू और ग्रेजुएट था दोनों के लिए अलग अलग एग्जाम कंडक्ट करना था अलग अलग लेवल के लिए। तो यहाँ पर जो रिप्लाई आया है आर आर बी की, वो बोला गया है कि the integration of requirement of graduate and ten plus two level post have been done to save time and energy. यहाँ पर ये स्पष्ट बोल रहा है, बोल रहे हैं आरआरबी वाले, यहाँ पर सेव टाइम और एनर्जी को सेव करने के लिए यहाँ पर ऐसा किया गया है कि दोनों लेवल का एक ही साथ कंडक्ट किया जा रहा है टेन प्लस टू और ग्रेजुएट वालों के लिए। Also standard of C B T one have been kept of ten plus two level so as to not to put disadvantage to ten plus two level student and it is only in C B two T C B T two that standard will be different across level. यहाँ पर बोला गया है जो यहाँ पर टेन प्लस टू वालों को कोई भी डिसएडवांटेज नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो लेवल रखा गया था सी बी टी वन वालों सी बी टी वन के लिए वो टेन प्लस टू का लेवल रखा गया था, लेकिन जो आप सी बी टी टू का होगा वो उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट लेवल सेट किया जाएगा, ग्रेजुएट और जो भी लेवल अकॉर्डिंग था उसके अनुसार यहाँ पर अलग अलग डिफिकल्टीज सेट किया जाएगा क्वेश्चन का। जबकि स्टूडेंट का बोलना था कि इसको अलग से कंडक्ट किया जाता तो भी अच्छा था। तो यहाँ पर स्टूडेंट का कहना भी सही था कि इससे टेन प्लस टू वाले तो पहले ही छंट गए, अगर इस हिसाब से तो बहुत सारे स्टूडेंट भी इससे पहले ही डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। ऐसा अगर अगर अलग अलग होता है तो टेन प्लस टू वाले अपने जितना भी सीट था दस दस हज़ार पाँच सौ के लगभग वो सारा उसमें आ जाते टेन प्लस टू, और जो भी रिमेनिंग रह जाता उसमें आपका ग्रेजुएट वाले आ जाते, तो वो अच्छा रहता है। और यहाँ पर माने टेन दस हज़ार पाँच सौ उसमें ग्रेजुएट वाले भी आ गए होंगे, तो इससे तो टेन प्लस टू वालों के लिए ये डिसएडवांटेज ही हुआ। तो यहाँ पर यही आर आर बी का जो ये रिप्लाई आया है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको पारा थर्टीन भी देख लेते हैं क्या बोला गया थर्टीन में, क्योंकि यहाँ बहुत जगह मैंशन किया गया है पारा थर्टीन। तो उसका हम ओरिजिनल जो नोटिफिकेशन आया था दो हज़ार उन्नीस में अट्ठाईस दो दो हज़ार, उसको हम एक बार ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि थर्टीन पॉइंट टू पारा में आपको बोला गया है second stage computer based test के लिए यहाँ पर सेपरेट, इसमें separate second stage CBT shall be taken for each of the seven CPC level that is level two, three, four, five and six with graded difficulty level. यहाँ पर आपको वही चीज़ बोला गया है जो वहाँ पर आपको रिप्लाई में बताया गया है कि अलग अलग डिफिकल्टी लेवल के साथ level two, three, four and six को अब जो लेवल सेकेंड स्टेज का जो होने वाला है उसमें आपको सेट किया जाएगा। और all post falling within same level of seven CPC have been a common second stage CBT. If candidate are eligible for more than one level of 7 CPC post as per their educational qualification, they have to give only first stage CBT and corresponding second stage CBT for each level 7 CPC as per table 13.6, यहाँ पर 13.6 में आपको जो यहाँ पर बताया गया है जो जो पोस्ट है इसके अनुसार आपको लेवल यहाँ पर सेट किया गया था, इसी के अनुसार आपको एग्जाम देना होगा। इसका अलग अलग कंडक्ट किया जाएगा, अभी तक तो यही बोला जा रहा है। यहाँ पर आपको लेवल वाइज देखने पड़ जाएगा किस किस लेवल में कितने कितने पोस्ट को वैकेंसी रखा गया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आगे जो भी अपडेट आता है वो आपको इस चैनल पर उपलब्ध कराया जाएगा, तो आप अपडेट रहिएगा, यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा।